रेस्पॉन्सिबल गेमिंग इस खेल में वित्तीय जोखिम की संभावना है, जिसमें फ़ायदा या घाटा शामिल है। कृपया ज़िम्मेदारी से और अपने रिस्क पर खेलें। 18 प्लस ओनली।
तो नमस्कार दोस्तों, फिर से स्वागत है आपका एक और नए वीडियो में। तो आज हम दमन में Aviator pilot खेलेंगे और चलिए देखते हैं कि आज कैसा प्रॉफिट इसमें निकलता है। तो चलिए शुरू करते हैं। यहाँ पर अभी हमारे पास हैं बारह सौ नवासी रुपये, बारह सौ नवासी रुपये हैं और अब हम ट्राई करते हैं वन थाउजेंड से ट्राई कर लेते हैं और नीचे की हम ट्राई करते हैं थ्री हंड्रेड से। तो अभी यहाँ राउंड हिस्ट्री आप देख सकते हैं बहुत ख़राब चल चुका है, तो एक बार ट्राई करके देखते हैं क्या होता है। तो ये स्किल बेस्ड गेम है, आप जितना इसमें अपनी टिप्स ट्रिक्स या स्किल इस्तेमाल करेंगे उतना ही अच्छा प्रॉफिट निकाल देंगे। लॉस भी हो जाता है, तो बड़े समझदारी के साथ आपको इसे खेलना है, ठीक है। मैं तो अच्छा स्किल इस्तेमाल करता हूँ, प्रॉफिट निकाल ही लेता हूँ मोस्टली। देखिए अभी 1.5 पे कैश आउट कर लिया, 450 हो गए, तो अभी चौदह सौ उनतालीस रुपये हो गए। तो फिर से हम ट्राई करते हैं छोटी वाली को, देखते हैं कि, क्योंकि अभी मैं ट्राई इसलिए नहीं कर रहा था क्योंकि बार बार फ्लू अवे हो रहा था, तो चेक कर रहा था छोटी वाली से। तो उम्मीद है कि प्रॉफिट तो अच्छा खासा हमें मिलना ही चाहिए इसमें। तो कोई बात नहीं, यहाँ पर फ्लू अवे हो गया 1.3 पर। तो अब उम्मीद है कि यहाँ पर ये ट्रिक काम करेगी। अब देखिए मैंने यहाँ पर बड़ी वाली ट्राई कर ली, अब उम्मीद है कि इसमें प्रॉफिट निकल जाना चाहिए। तो देखिए यहाँ पर Aviator हमें कितनी रफ्तार से पैसे दे रहा है और यहाँ पर देखिए हमने कैश आउट कर लिया सही समय पर। तो 2.04 पर कैश आउट किया, दो हज़ार चालीस रुपये हो गए, टोटल इक्कीस सौ उन्यासी रुपये हो गए। तो चलिए प्रॉफिट तो वैसे एक ही बार में निकल चुका है। अब क्योंकि इसमें प्रॉफिट निकल चुका है तो फिर मैं और ट्राई कर सकता हूँ। तो अब मैं पहले चेक कर लेता हूँ, अब देखते हैं कि क्या होता है। सही समय पर इसे कैश आउट कर लेंगे हम, और सही समय आ नहीं पाया कोई बात नहीं, लेकिन कोई बात नहीं, आ, अब से फिर से ट्राई करते हैं। एक अगर जल्दी फ्लू अवे हो गया है तो उम्मीद है कि अगली बार में प्रॉफिट अच्छा निकल जाएगा। अब देखिए मैंने ऊपर बढ़ा दिया और नीचे उतने का ही रखा। अब देखते हैं, अब देखते हैं क्या होता है। देखिए ये मैंने सही समय पे कैश आउट कर लिया 1.2 पर ही, नीचे वाली को चलने देते हैं। तो ओवरऑल देखा जाए यहाँ से 600 आ गए, ओवरऑल देखा जाए प्रॉफिट हो गया। तो देखिए कहाँ से स्टार्ट किया था और कहाँ पर आ गए। बस थोड़ा सा आप अगर सही से इस मशीन को समझते हैं तो अच्छा खासा प्रॉफिट निकाल लेते हैं। स्किल बेस्ड गेम है ये और आप अगर मशीन की अच्छे से रीडिंग करते हैं, हिस्ट्री देखते हैं, हिस्ट्री के आधार पर अगर ट्राई करते हैं तो अच्छा खासा प्रॉफिट निकाल लेते हैं। और अगर आप अंदाजे से चलते रहते हैं तो लॉस भी हो जाता है, ठीक है। और ये अगर आप इसे ट्राई करना चाहते हैं तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाकर हमारे ब्लॉग पर जा सकते हैं, वहाँ पर इसकी ऑफिशियल लिंक आपको मिल जाएगी, वहाँ से जाके आप चेकआउट कर सकते हैं। तो अभी देखिए ये उनतीस सौ छप्पन रुपये हो गए हैं, ओवरऑल अभी हम प्रॉफिट में ही हैं। तो अब हम फिर से नीचे वाली ट्राई कर लेते हैं। और अब देखिए Aviator उड़ना शुरू होता है, शुरू हो गया, शुरू हो गया, अब उड़ता है, उड़ता है, उड़ता ही जा रहा है। और चलिए इसे जल्दी ही कैश आउट कर लेते हैं। अब मोस्टली मेरे में देख रहे होंगे तो मैं दो तक भी नहीं जाने देता, उससे पहले ही कैश आउट कर लेता हूँ। तो ये यही तो इसमें स्किल है कि कब आपको ट्राई करना चाहिए। ट्राई आपको मोस्टली ये ज़्यादा पता होना चाहिए कि कब ट्राई नहीं करना चाहिए। ट्राई तो हर कोई कर सकता है, हर किसी को मालूम है कि चलो ट्राई करना है, कब नहीं ट्राई करना है यही तो मशीन रीडिंग है। अब यही आपका स्किल है, तो बस वही आपको बचाना होता है। तो अब आप देख सकते हैं कि मैंने सही समय पर यह भी कैश आउट कर लिया। 1.9x पर फ्लू अवे हो गया, यहाँ पर पाँच सौ चौंतीस रुपये 1.7x पर कैश आउट हुआ। तो हालांकि Aviator बहुत फास्ट, अच्छे तेज़ी से इसमें मतलब आप अर्निंग कर लेते हैं तो इसलिए सही है, और जिस रफ्तार से आता है उस रफ्तार से चला भी जाता है, तो बड़ी समझदारी के साथ आपको इसे ट्राई करना चाहिए। जब तक आप इसको अच्छे से नहीं समझ सक समझ पाते हैं, नहीं रीड कर पाते हैं, तब तक आपको ट्राई नहीं करना चाहिए। पहले ये दिखने में कुछ और है और मशीन जो है ना इसकी रीडिंग अगर आप ढंग से कर लेते हैं, समझ जाते हैं समय दे के, तो अच्छा खासा प्रॉफिट निकाल लेते हैं। और बिल्कुल नौसिखिए की तरह करेंगे तो फिर गड़बड़ हो जाएगा। मैं तो यही कहूँगा कि देखिए अगर आपके पास सामर्थ्य है तो ही ट्राई कीजिए, अदरवाइज़ बिल्कुल ट्राई मत कीजिए, ठीक है। ये कोई ज़बरदस्ती वाला गेम नहीं है कि आप ज़बरदस्ती इसमें लगे ही पड़े हैं, नहीं आ रहा है समझ में तो मत खेलिए, कोई ज़रूरी नहीं है। तो अब देखिए मैं तो समझता हूँ इसे अच्छी सी रीड कर, मशीन लर्निंग मेरी अच्छी है, मैं इसे अच्छे से समझता हूँ, स्किलफुल हूँ इसमें, तो मैं इससे प्रॉफिट निकाल लेता हूँ। तो अभी देखिए सैंतीस सौ पैंतालीस हो चुके हैं और अब हम फिर से ट्राई करते हैं। दोस्तों ये स्किल बेस्ड गेम है, आप जिसका जैसा स्किल है उसी आधार पर वो प्रॉफिट निकाल लेता है। तो अभी यहाँ पर फिर से ट्राई करते हैं। अब यहाँ पर देखिए 1.8x पर गया और मैंने सही समय पर कैश आउट कर लिया 1.7 पर, पाँच सौ बाईस रुपये हो गए। तो टोटल हो गए उनतालीस सौ सड़सठ रुपये।
तो देखिए समय भी कितना हो गया, लगभग सात मिनट के आसपास हो गए। इतने देर में ही इतना प्रॉफिट निकाल लिया। अब मैं ऊपर का जो बड़ा है उसे ट्राई कर लेता हूँ। क्यों ट्राई कर लेता हूँ? क्योंकि पहली वाली जो है वो जल्दी फ्लू अवे हो गई थी। इसको मैंने 1.3 पर कैश आउट कर लिया और इसे मैंने 1.8 पर कैश आउट कर लिया और ये गया 1.885, मैंने किया 1.80 पर। देख रहे हैं आप डिफरेंस। तो बस यही समझदारी से चलना है आपको, कभी ज़्यादा वेट नहीं करना। बड़ी अगर ट्राई कर रहे हैं तो बड़ी का वेट इतना ज़्यादा नहीं करना चाहिए। तो देखिए मैंने 1.4 पर कैश आउट कर लिया और ये भी मैंने कैश आउट कर लिया। तो कुल मिलाकर हो गए हमारे पास सत्तावन सौ चार। अब आप अंदाज़ा लगा सकते हैं मैंने कहाँ से स्टार्ट किया था और कितने हो गए हैं। तो Aviator इस रफ्तार से प्रॉफिट देता है और उसी रफ्तार से अगर आप इसमें नहीं समझदारी से चलते हैं तो गड़बड़ भी हो जाता है, तो ये भी ध्यान रखिए। तो अब फिर से नीचे वाली ट्राई करते हैं। दूसरों को देख के कभी आपको इंस्पायर नहीं होना चाहिए, अपना दिमाग लगा के ही काम करना चाहिए। पहले इसको रीड करो, समझो कि ये मशीन कैसे काम करती है, कैसे फ्लू अवे होती है, कितने टाइम में होती है। बहुत सी चीज़ें आपको इसमें लर्न करने की आवश्यकता होती है। तो जितनी सिंपल दिखती है ना उस उतना कॉम्प्लेक्स इसे समझना भी होता है। तो वैसे तो नॉर्मल दिखने में आपको सब दिख रहा है, देखिए कितनी फास्ट रफ्तार से अर्निंग हो रही है, लेकिन इस अर्निंग को करने के लिए भी इंसान का अपना पास्ट का बहुत एक्सपीरियंस चाहिए। मैंने मशीन को बहुत अच्छे से इसे समझाया, रीड किया, तभी अच्छा प्रॉफिट इसमें निकाल पाता हूँ अभी भी, जैसा कि आप सामने देख रहे हैं। तो यहाँ पर हो चुके हैं इकसठ सौ सतासी रुपये। तो काफ़ी है इतना, इतना बहुत है, क्योंकि कहाँ स्टार्टिंग करी थी हमने और कहाँ पर आ गया, तो इतना काफ़ी है आज के लिए, इतना प्रॉफिट काफ़ी है। इसमें यही है कि एक टारगेट के हिसाब से अगर आपका आ जाता है फिर गेम को बंद करना समझदारी रहती है, फिर बाद में ट्राई कर सकते हैं। तो अगर आप भी इसे ट्राई करना चाहते हैं तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में हमारे ब्लॉग है, वहाँ पर जाएंगे तो हमारी पोस्ट में इसके आपको सारी चीज़ें सवाल जवाब मिल जाएंगे और इसकी ऑफिशियल लिंक्स भी मिल जाएंगी, तो आप वहाँ से जाके इसे चेकआउट कर सकते हैं। मिलूंगा एक नए वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, खुश रहिए।